RATLAM में पटवारी के साथ उसके दोस्तों ने ही फर्जीवाड़ा कर उसे लाखों रुपए की चपत लगा दी। इसके बाद आरोपी पटवारी को ब्लैकमेल भी कर रहे हैं। मामला आलोट का है, जहां पदस्थ पटवारी हेमंत बागड़ी का आरोप है कि कुछ समय पहले उसने होम लोन को लेकर कागजात दिए थे, इसमें आधार कार्ड भी शामिल था। पटवारी को होम लोन तो नहीं मिला, लेकिन आधार कार्ड में छेड़छाड़ कर लोन ले लिया गया। ऐसे में अब रिकवरी के लिए पटवारी को परेशान किया जा रहा है। पटवारी के क्या आरोप हैं, आप खुद ही सुन लीजिए।
ये सुनील सूर्या है, इसका काम कर दे और जो पैसे हैं, चल एक काम कर, तोड़ पानी कर ले, तेरे से कितने मांग रहे हैं, पाँच लाख मांग रहे हैं तो एक काम कर दो लाख रुपए दे दे। इस प्रकार के ये धमका रहे हैं, डरा रहे हैं। ये सारा सारा विस्तार से मैंने और इनके प्रूफ के थ्रू मैंने एसपी साहब को आवेदन दिया है। RATLAM में एडिशनल एसपी साहब पाटीदार साहब से मैं दो बार जाके मिला भी हूँ, उन्होंने भी मेरे को कार्रवाई करने का बोला है, परंतु आज आवेदन दिए हुए पाँच से छः दिन हो गए हैं, लेकिन अभी तक पुलिस प्रशासन के द्वारा कोई कार्रवाई इनके ओर नहीं की गई है। तो मैं पुलिस प्रशासन से यही प्रार्थना कर रहा हूँ कि जल्द से जल्द ये अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई करें, नहीं तो आने वाले समय में मुझे ऐसा लगता है कि अगर इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हुई तो मुझे जहर या आत्महत्या करने को मजबूर होना पड़ेगा।
अब इस फर्जीवाड़े को लेकर पटवारी ने पुलिस से मदद की गुहार लगाई है। पीड़ित पटवारी ने इस मामले की शिकायत RATLAM एसपी अभिषेक तिवारी से की है।
एक ये अभी तक मुझे व्हाट्सएप में प्राप्त हुई है एक शिकायत, एक आवेदन के प्रति मेरे ध्यान आकर्षित किया गया है, उसका हम लोगों ने जांच के लिए दिया है थाने पर, और जो आवेदनकर्ता हैं उनको भी मैसेज कराने के लिए कहा है कि वो आएँ और विस्तृत अपनी पूरी शिकायत बताएं। जो भी उसमें तथ्यात्मक चीज़ें होंगी उसमें गहनता से जांच करके पूरी कार्रवाई होगी। जो शिकायत पढ़ के उसमें ऐसा समझ में आ रहा है कि किसी ने इनके डॉक्यूमेंट्स का दुरुपयोग करके लोन निकालने जैसी घटना को अंजाम दिया है, तो यदि इसमें जो भी तथ्य होंगे और जिसने भी इसमें ये अवैधानिक काम किया है उसमें एफ आई आर करके तत्काल उस पर कार्रवाई की जाएगी।
इस फर्जीवाड़े के बाद आधार कार्ड के गलत इस्तेमाल को लेकर कई सारे सवाल खड़े हो जाते हैं। आधार कार्ड हमारा सबसे जरूरी दस्तावेज होता है, लेकिन अगर आधार कार्ड का इस तरह से गलत इस्तेमाल हो तो सावधानी बरतना बेहद जरूरी है। ऐसे में आप इस प्रोसेस के जरिए अपने आधार कार्ड की डिटेल जान सकते हैं। साथ ही आपका आधार कार्ड कब और कहां इस्तेमाल किया गया है, इसकी जानकारी भी आप आसानी से निकाल सकते हैं। ऐसे पता लगाएं किसने किया आपके आधार का गलत इस्तेमाल। सबसे पहले आप U I D A I dot G O V dot in पर जाएं। वहां होम पेज पर आधार सर्विसेज के नीचे की ओर आधार ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री को खोलें, जिसके बाद आपसे आपके आधार की आधार संख्या और सिक्योरिटी कोड मांगा जाएगा। इन सभी जानकारी को भरने के बाद आपके आधार से रजिस्टर्ड नंबर पर वन टाइम पासवर्ड ओटीपी आएगा। ओटीपी भरने के बाद यूजर को ऑथेंटिकेशन टाइप और डेट रेंज के साथ मांगे गए डिटेल्स देने होंगे। इसे वेरीफाई करेंगे तो सामने एक सूची आ जाएगी जिसमें बीते छह महीनों की आधार कार्ड की हिस्ट्री आपके सामने आ जाएगी। इससे साफ हो जाएगा कि आपका आधार कार्ड कब कब और कहां कहां इस्तेमाल किया गया था। अपने आधार कार्ड का गलत इस्तेमाल होने पर आप इसकी शिकायत भी दर्ज करा सकते हैं। आप इसकी सूचना यूआईडीएआई के टोल फ्री नंबर सेवन पर दे सकते हैं या फिर help at the rate U I D A I dot G O V dot in पर ईमेल आईडी के जरिए शिकायत दर्ज कर सकते हैं।
द सूत्र की खबरों को देखने के लिए प्ले स्टोर और एप्पल स्टोर से डाउनलोड करें हमारा ऐप द सूत्र। आप हमारी खबरें TheSootr डॉट कॉम पर भी देख सकते हैं। Social media platforms Twitter, Facebook और इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं। साथ ही यूट्यूब पर भी हमें सब्सक्राइब करें। यदि आपकी नहीं हो रही कोई सुनवाई और आपके पास है कोई खबर तो हमारे WhatsApp number seven double zero double zero two four one four one पर भेजिए और बनिए हमारे सूत्र।